जैश्री महांकाल, जैश्री महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चनल में एक बार फिर से आपका बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है आप जो प्यार और सपोर्ट आपके अपने चैनल को प्रदान कर रहे हैं आपका दिल से बहुत बहुत धनेवाद दोस्तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि रावन ने आपकी राशी के बारे में कुछ बहुश्वानी करी थी कुछ बाते बताई थी जो अभी तक में कौन सी साउधानियती उन बातों को कैसे हम फोलो करें या आपके लिए जानना बहुत ज़र्दा जरूरी है चूंकि रावन हमारे समाज में नेगेटिविटी का नेगेटिविटी नकारत्मक्वा में क्योंकि भगवान राम उन्होंने मासिता का हरन किया था लेकिन उसक इससे हमें कुछ सीखना चाहिए तो पूरी बातों पर इस वीडियो में चर्चा करेंगे और ये बाते बताने का मकसद सिर्फ इतना सा है कि आपको एक सही जानकारी मिले जिससे कि आप इन बातों को समझ कर शायद जीवन में किसी परिशानी से किसी तक्लीप से बज सकते है तो वो बाते कौन सी इस पूरे वीडियो में हम उसी विशे पर चर्चा करेंगे इस वीडियो को पूरा और अरंत तक देखें अगर ये वीडियो आपको कहीं भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना अगर चैनल पर बताईगे जानकर आपको अच्छी लगते तो च की थी कि कभी भी किसी को अपने आर्थिक घाटे वर्तमान में यदि हो रहा है या कभी भविश्य में भूत में हुआ हो या भविश्य में भी होने वाला है जो संभावित हैं कभी भी उस घाटे के बारे में किसी को नहीं बताना चाहिए क्योंकि रावन का ऐसा मानना था कि ज लोग हम से इर्श्या करना शुरू कर देते तो इसलिए कभी भी हमने आर्थी घाटे को किसी भी बताने से जतना हो सके उतना हमें बचना चाहिए दोस्तों, दूसरा होता है अपने रहस्य, ये बात रावण ने इसलिए बात कहीं थी क्योंकि रावण का एक रहस्य था क्योंक वह रहस Tusk बहुत सिर्फone तीन लोगों को भी बता था और उस वज़े से उस रहस्टे को किसी को भी मोतलाब उसमें एक बात इंक्रोड करें कि वह से उसकी को बना बटा हें वह रहस्ट जैसे और पूपलिक तो महिला और फुरुष पती फद्रेम के की जो बाते हैं सामाजी या पब्लिक pa 성 형 pointief बाते हैं उसले पता हुद की हमता है और पभाते हैं की घरेलोग विवाद of बेट कर सुला कर ही समापत किये जा सकते हैं अच्छा लगो लाइक करें शेयर करें कमेट्स करें अमने में शुवाए